Example नंबर टू को सोल्व करते हैं। एग्जाम्पल नंबर टू के अंदर यहाँ पे हमें लिखा हुआ है कि x बराबर जीरो के परित, यहाँ पे x बराबर जीरो के समीप, जीरो के परित कुछ भी लिखा हुआ आ सकता है। यहाँ पे साफ साफ लिखा हुआ है श्रेणी हल ज्ञात करना है, तो हमें इसका श्रेणी हल ज्ञात करना है। तो यहाँ पे देखो ये द्वितीय कोटि की रेखिक अवकल समीकरण है, तो द्वितीय कोटि की अवकल समीकरण होती है तो हम क्या करते हैं, इसको चेक करते हैं कि ये साधारण बिंदु है या नहीं है। तो यहाँ पे देखो एफ एक्स क्या होगा, इसका जो डबल अवकलन का जो गुणांक होता है वो एफ एक्स होता है। तो हमारे पास ये f x equal to one minus x की पावर टू है। तो अब यहाँ पे क्या करेंगे, एक्स एफ एक्स जीरो ज्ञात करते हैं, एफ जीरो ज्ञात करते हैं। तो एफ जीरो इसको चेक कर रहे हैं क्योंकि एक्स बराबर ए है, जीरो है, तो जीरो को यहाँ पे चेक करते हैं। तो जीरो को चेक करेंगे तो यहाँ पे वन मिलेगी इसकी वैल्यू, क्योंकि माइनस जीरो की पावर टू, तो ये वन हो गई। तो ये हमारे पास क्या आ रहा है, f zero not equal to zero आ रहा है, क्योंकि ये जीरो के बराबर नहीं है, ये इसका वैल्यू वन आ रहा है, जीरो नहीं आ रहा है। इसका मतलब ये कह सकते हैं हम कि जब भी ऐसा होता है ये साधारण बिंदु होता है। तो x बराबर जीरो साधारण बिंदु है, इसका मतलब ये है कि हम इस तरह से आगे इसको सोल्व कर सकते हैं। तो सोल्व करने के लिए हम क्या करेंगे, इसका हल मानेंगे। हल मानते हैं हम इस तरह से, इस तरह से इसका हल मान लिया हमने। ये कैसे मानते हैं, तो ये हमने पहले बताया था कंसेप्ट में, इसका मैं कि क्रियाविधि में भी मैंने आपको बताया था कि इस तरह से हम इसका हल मानते हैं। ये हल हमने मान लिया, ए आर एक्स की पावर आर, आर यहाँ पे जीरो से इनफाइनाइट तक आता है और ए है जो ये कांस्टेंट है यहाँ पे, लेकिन हमेशा ध्यान रखना है ए जीरो कभी भी जीरो नहीं होता है। अब इसको आगे सॉल्व करेंगे तो हमें देखो y, y का मान हमें हमें ये मिल चुका है यहाँ पे। अब हमारे पास d y upon d x और डबल अवकलन दोनों होना चाहिए, तो हम इसका अवकलन करते हैं x के सापेक्ष। x के सापेक्ष अवकलन करेंगे तो फर्स्ट टाइम अवकलन करेंगे तो ये मिलेगा और सेकंड टाइम अवकलन करेंगे तो हमें ये मिलेगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हो जब अवकलन करते हैं तो ये जो सिग्मा होता है तो सिग्मा तो ऐसे कैसे रहता है, अवकलन होता है केवल अंदर वाले फंक्शन का। तो इसका अवकलन हो गया तो ये मिल चुका, फिर से इसका अवकलन किया तो हमें ये मिल चुका। तो आपको यहाँ पे ध्यान में रखना आर तो कॉन्स्टेंट है, इसलिए आर तो ऐसे कैसे आ रहा है, आर तो ऐसे कैसे आ रहा है, लेकिन आपको ध्यान में रखना है यहाँ पे देखो पावर में आर है तो आर का मान जीरो से चालू हो रहा है, लेकिन पावर में आर माइनस वन है तो इसका मान आर का मान यहाँ से वन से शुरू हो रहा है, और यहाँ पे पावर के अंदर आर माइनस टू है तो इसका मान भी यहाँ से टू से शुरू होता है, आर इक्वल टू टू से शुरू होगा। इस तरह से होता है। ये ऐसा क्यों होता है, तो यहाँ पे देख सकते हो इसकी घात कभी भी माइनस में नहीं होती, एक्स की घात कभी भी माइनस में नहीं हो सकती। और यहाँ पे टू से छोटी वैल्यू पुट करेंगे तो हम क्या होगा, टू से छोटी वैल्यू है जीरो और वन, अगर जीरो या वन यहाँ पे पुट करेंगे तो इसकी पावर माइनस में आ जाएगी, इसलिए यहाँ पे ये वैल्यू नहीं आ सकती, दो, दो या दो से बड़ी आएगी, दो तीन चार इस तरह से इसकी वैल्यू यहाँ पे रख सकते हैं। तो इस तरह से तो हम इसका अवकलन करते हैं। अवकलन करने के बाद हमारे पास यहाँ पे तीन मान आ चुके हैं, y का d y upon d x, d x square y upon d x, d x square y upon d x x square, ये तीनों मान हम यहाँ पे रखेंगे, यहाँ पे, यहाँ पे और यहाँ पे। इस जो हमारा क्वेश्चन है इसमें हम रख देंगे ये मान। तो जैसे क्वेश्चन में हम ये वैल्यू पुट करेंगे तो हमें ये इक्वेशन मिलेगी यहाँ पर।
अब ये जो इक्वेशन मिली हुई है इसको हमें सोल्व करना है। सोल्व करके यहाँ पे जो समान घातों के पद है उसको एक साथ करना है, यानी कि x की पावर जहाँ जहाँ समान होगी उनको हमें एक साथ कर लेंगे। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, ये यहाँ पे देखो सिग्मा कोई प्रॉब्लम नहीं करता है, सिग्मा को भूल जाओ आप यहाँ पे कुछ टाइम के लिए, और यहाँ पे डायरेक्ट इक्वेशन को समझो आप। ये जो इक्वेशन है ये जो पूरी है यहाँ पे वन माइनस एक्स की पावर टू, ये इससे गुणा होगी अंदर, और ये जो है टू एक्स माइनस के टू एक्स ये इससे गुणा होगा और ये टू इसके अंदर गुणा हो जाएगा। गुणा करने के बाद हम क्या करेंगे, यहाँ पे जितनी घातें सेम आ रही है यानी कि सेम घात वाले पदों को इकट्ठा कर लेंगे यहाँ पे। तो यहाँ पे हम इसको सोल्व करते हैं आगे, तो ये आप देख सकते हो इसको सोल्व करने के बाद हमें ये इक्वेशन मिलेगी। अब ये कैसे मिली है तो मैं आपको ये सोल्व करके दिखा देता हूँ यहाँ पे। तो यहाँ पर अब मैं इसको सोल्व करके दिखाता हूँ आपको। तो इसको सोल्व करके दिखाता हूँ तो यहाँ पे आप देख सकते हो, यहाँ पे देखो x की पावर टू है, ये x की पावर टू है तो ये अंदर गुणा होगा। तो x की पावर टू जब x की पावर are minus two से गुणा होगा तो इस तरह से गुणा होगा, x की पावर टू और x की पावर are minus two. तो यहाँ पे टोटल हमारे पास क्या होगा, x की पावर r हो जाएगा। यानी कि हम यहाँ से कह सकते हैं एक पद आएगा जिसकी पावर x की पावर r होगी, हमें एक पद तो ऐसा मिलेगा इसके अंदर। और दूसरा पद किस तरह से मिलेगा यहाँ पे, जब देखो ये वन है, जो वन इसके साथ में गुणा होगा, यहाँ पे गुणा होगा तो x की पावर are minus two बचेगा। तो दूसरा पद हमारे पास इस तरह से बचेगा x की पावर are minus two, दूसरा ये पद होगा इस तरह से बचेगा। और इसके अलावा यहाँ पे आप देख सकते हो जब ये x अंदर गुणा होगा तो x की पावर r बन जाएगा और यहाँ पे भी x की पावर r है। इसका मतलब हमारे पास दो पद बच, इसका मतलब ये है कि हमारे पास केवल दो पद बचेंगे, एक तो x की पावर r वाला पद और एक x की पावर r minus one वाला पद। तो इन दोनों पदों को हम इकट्ठा करेंगे। तो यहाँ पे देखो x की पावर r वाले पद को मैं इकट्ठा कर रहा हूँ, तो यहाँ पे मैंने x की पावर r लिख दिया और इसके साथ क्या क्या आएंगे उन सबको मैं इकट्ठा करके लिखूंगा यहाँ पे। अब तो आप देख सकते हो यहाँ पे, यहाँ पर यहाँ पे यदि मैं इसको इकट्ठा करूँगा तो यहाँ पे करता हूँ मैं आपको अलग से करके दिखाता हूँ। तो x की पावर, x की पावर r को कर रहे हैं, मैं इरेज करके बता देता हूँ। X की पावर r को कर रहे हैं हम यहाँ पे, तो x की पावर r के साथ यहाँ पे कौन कौन से पद आएंगे यहाँ पे, तो यहाँ पे देख सकते हो x की पावर r के साथ यहाँ पे आपको मिलेगा टू, टू ए आर, एक पद तो ये मिलेगा आपको। और ये क्या है, ये पॉजिटिव है तो यहाँ पे इसके साथ में मैंने प्लस का चिन्ह लगा दिया। इसके साथ और क्या आएगा, x की पावर टू, यहाँ पे देखो x की पावर r बनेगा यहाँ पे भी, ये भी इसके साथ गुणा हो जाएगा। तो एक पद ये मिलेगा आपको माइनस के टू ए आर और आर भी मिलेगा साथ में। यहाँ पे एक, एक तो है ए आर छोटा वाला आर और एक है बड़ा, यहाँ पे थोड़ा सा आर अलग से ये, ये वाला आर, और ये जो एक्स है तो एक्स से अंदर गुणा होगा तो एक्स की पावर are हो जाएगा और एक्स की पावर are तो यहाँ पे बाहर निकल चुका है यहाँ से कांस्टेंट। और इसके अलावा और कहाँ कहाँ बचेगा एक्स की पावर are, यहाँ पे भी एक्स की पावर are बनेगा। जब ये माइनस के एक्स की पावर टू अंदर गुणा होगा तो यहाँ पे भी हमें ये एक ऐसा पद मिलने वाला है। तो मैं इसको अंदर गुणा करूँगा यहाँ पे, तो यहाँ पे देखो केवल घात चेंज होगी, बाकी फंक्शन तो ऐसे कैसे बचेगा, लेकिन ये माइनस का इसलिए माइनस का चिन्ह भी आएगा। तो यहाँ पे एक माइनस का चिन्ह आएगा एक ए आर आएगा और फिर से आर आएगा और आर माइनस वन भी आएगा यहाँ पे इस तरह से। तो ये हमारे पास एक पद बन चुका है। तो एक फैक्टर तो हमारे पास ये आ चुका है एक्स की पावर are वाला, और इसके साथ में सिग्मा आना चाहिए तो मैं यहाँ पे सिग्मा लगाऊंगा, और सिग्मा कहाँ तक लगाएंगे, इनफाइनाइट तक, और आर का मान हमारे पास जीरो से चलेगा इनफाइनाइट तक। आर का मान जीरो से क्यों चलेगा, क्योंकि यहाँ पे देखो आर का मान जीरो रखूंगा तो एक घात क्या होगी, जीरो होगी, माइनस में तो होने से रही। तो एक पद तो ये बन चुका जो आपको लास्ट में दिखाई दे रहा है, ये पद इसी तरह से बना है। यहाँ पे देखो सभी जगह पे ए आर आ रहा था, इसलिए यहाँ पे इसे ए आर भी मैंने कॉमन लिया है, ये आप बाद में भी ले सकते हो। सोल्व करना मैं आपको सिखा रहा हूँ कि किस तरह से हम सोल्व करते हैं। तो एक पद तो ये बचेगा हमारे पास, और यहाँ से आप माइनस को कॉमन लोगे तो आपको इस तरह से माइनस का चिन्ह मिलेगा। वो आपकी इच्छा आप किस तरह से सोल्व करते हो, लेकिन सोल्व इसी तरह से करते हैं, ये कंसेप्ट मैं आपको सिखा रहा हूँ यहाँ पे। इसके बाद हमारे पास दूसरा पद मिला था जिसके अंदर x की घात मिली थी आर माइनस के टू। तो आर माइनस टू के जितने भी पद है उनको इकट्ठा करते हैं हम यहाँ पे। तो यहाँ पे देखो इसमें तो आर माइनस टू के पद नहीं है, इसमें भी आर माइनस टू के पद नहीं है, केवल ये है जिसके अंदर आर माइनस की टू के पद मिलेंगे। लेकिन ये कब मिलेंगे, जब एक से इसको गुणा करेंगे, क्योंकि यहाँ से गुणा करने से तो हमें एक्स की पावर are मिला था और वो हमने यहाँ पे लिख लिया है। तो यहाँ पर हमारे पास केवल एक से गुणा करने के बाद मिलेगा। तो एक से गुणा करेंगे तो यहाँ पे क्या मिलेगा, ए आर और फिर से आर, आर माइनस वन, केवल यही पद बचेंगे हमारे पास। और इसको हम सिग्मा लेंगे आर बराबर टू से लेंगे इनफाइनाइट तक। आर बराबर टू से क्यों, क्योंकि यहाँ पे आर की पावर माइनस टू और की है, एक्स की पावर आर माइनस टू और का है, तो हम इसको इस तरह से लेंगे। तो हमारे पास ये दो फंक्शन बचे थे और ये दोनों को ऐड करके लिखेंगे हम, क्योंकि हमारे पास माइनस तो हमने कॉमन लिया नहीं था, तो हम दोनों को ऐड करके यहाँ पे आगे नीचे लिखेंगे। तो हम इस तरह से इसको सोल्व कर सकते हैं। आप देख सकते हो आर का मान जीरो से इनफाइनाइट, ये टू से इनफाइनाइट, और ये जो पद बन रहा है सेम टू सेम आपको यहाँ पे दिख रहा होगा। तो हम इस तरह से इसको सोल्व करते हैं आगे। अब यहाँ तक तो हमने इसको सोल्व कर लिया, हमारे पास ये इक्वेशन मिल चुकी है। अब इस इक्वेशन को और आगे सोल्व करते हैं हम, क्योंकि यहाँ पे देखो इसको आगे सोल्व कर सकता हूँ मैं। यदि यहाँ से टू कॉमन लूँगा तो टू कॉमन लेने के बाद यहाँ पे अलग अलग हो जाएगा, आर माइनस वन यहाँ से कॉमन आ जाएगा, तो मैं इसको कॉमन करके आगे सोल्व करूँगा। तो यहाँ पर आप इसको सोल्व कर सकते हो। यहाँ पे यहाँ पे मैंने डायरेक्ट नहीं किया, यहाँ पे पहले मैंने इसको अंदर गुणा कर लिया, या आप आपकी इच्छा आप कैसे भी कर सकते हो, यहाँ से टू कॉमन करके भी इसको आप सोल्व कर सकते हो। तो हम इसको आगे सोल्व करेंगे तो हमें ये इक्वेशन मिल चुकी है। अब यहाँ पर देखो इस इक्वेशन को सोल्व करेंगे तो हमें क्या करना है कि x के अधिकतम घात के गुणांक को हम शून्य के बराबर करते हैं। तो x के अधिकतम घात के गुणांक को हम शून्य के बराबर लेंगे यहाँ पे। तो यहाँ पे कर लिया हमने x की अधिकतम घात। x की अधिकतम घात क्या है यहाँ पे, यहाँ पे देखो r माइनस टू और यहाँ पे r है, तो x की सबसे बड़ी घात क्या है, ये है यहाँ पे। तो इसके गुणांक को हम शून्य के बराबर करेंगे। इसके गुणांक को शून्य के बराबर करेंगे तो सबसे पहले इसका गुणांक देखो यहाँ पे, इसका गुणांक है ये, लेकिन यहाँ पे चिन्ह देख सकते हो ये नेगेटिव का है, तो इसका गुणांक मैंने लिख दिया है कि ये आएगा और नेगेटिव का चिन्ह आएगा इसके साथ में।
अब यहाँ पर तो देखो x की पावर r minus two है, तो ये तो r minus two का गुणांक है ये जो आपको दिख रहा है, लेकिन हमें यहाँ पे बनाना है x की पावर r का गुणांक। तो यहाँ पे x की पावर r बनाना है, तो यहाँ पे r को मैं चेंज कर सकता हूँ क्योंकि r का मान जीरो से इनफाइनाइट तक है, ये टू से इनफाइनाइट तक है, तो r का मान मैं कुछ और रख सकता हूँ, कुछ और ऐसा रखना है जिससे x की पावर r बन जाए। तो यहाँ पे देखो हमारे पास x की पावर r है, x की पावर r बनाना है हमें, तो मैं r के स्थान पे मान लो बड़ा r रखता हूँ, इस तरह से रख दिया और मैंने यहाँ पे माइनस टू है, तो ये बदल जाएगा किसके अंदर, ये चेंज हो जाएगा आर के अंदर बदल जाएगा ये। तो हमारे पास इस तरह से है, यानी कि आर के स्थान पे मैंने बड़ा आर रख दिया, यानी कि कैपिटल आर रखा, तो मुझे क्या मिलना चाहिए, आर मिलना चाहिए। तो ये कब मिलेगा, जब इस तरह से पक्षांतरण करके इस तरह से सॉल्व करें। इसका मतलब मैं समझ गया कि हमें क्या रखना चाहिए, बट ये जो कैपिटल आर लिया है वो क्या लेना चाहिए, आर प्लस टू लेना चाहिए। यानी कि जहाँ जहाँ पे यहाँ पे आर है वहाँ पे मैं क्या करूँ, आर प्लस टू लिख दूँ, यानी कि ये जो पूरा पद है इसमें आर प्लस टू मैं यहाँ पे पुट करता हूँ। या तो ए आर के स्थान पे मैंने क्या कर दिया, आर प्लस टू कर दिया, और फिर से आर था तो आर के स्थान पे मैं क्या करूँगा, आर प्लस टू पुट करूँगा, और फिर यहाँ पे यहाँ पे देखो r plus two minus one हो जाएगा, फिर से आर के स्थान पे मैंने आर प्लस टू कर दिया और फिर माइनस का वन लिख दिया, फिर यहाँ पे एक्स की पावर हो जाएगा आर प्लस टू और फिर से माइनस के टू, तो ये देखो टू से टू कैंसिल हो गया तो एक्स की पावर are बन चुका। अब एक्स की पावर are बन चुका है, इस तरफ भी एक्स की पावर are बन गया, तो इसको क्या करेंगे, एक्स की पावर are का गुणांक हो गया ये, तो ये गुणांक हम यहाँ पे पुट कर देंगे। तो आपने देखा होगा यहाँ पे ये गुणांक मैंने यहाँ पे पुट कर दिया, ए आर प्लस टू तो यहाँ पे लिख दिया, आर प्लस वन यहाँ पे लिख दिया, ये जो वाला आर प्लस वन था यहाँ की टू माइनस वन तो वन बच जाएगा, तो ये आर प्लस वन मैंने यहाँ पे लिख दिया और आर प्लस टू यहाँ पे लिख दिया। अब यहाँ पे देखो इसको मैंने जीरो के बराबर कर दिया क्योंकि यहाँ पे एक्स की पावर are का गुणांक लिख दिया, यहाँ से भी लिख दिया और यहाँ से भी लिख दिया, और दोनों को यहाँ पे हमने कर दिया जीरो के बराबर। अब इसको हम आगे सोल्व करेंगे तो ए आर प्लस टू में यहाँ से ज्ञात कर सकता हूँ, तो यहाँ से ए आर प्लस टू ज्ञात करते हैं तो ये ए आर प्लस टू का मान हमें मिल चुका है। अब यहाँ पर देखो मैं यहाँ से आपको कॉमन लेने की बात कर रहा था, कॉमन लेने से क्या होता है कि यहाँ पे अब हम यहाँ पे गुणनखंड कर रहे हैं इसका, क्योंकि यही फंक्शन है यहाँ पे। अब इसका हम गुणनखंड कर रहे हैं और यहाँ पे कॉमन ले लेते तो गुणनखंड करने की जरूरत नहीं पड़ती, तो कोई फर्क नहीं पड़ता, इससे कोई ज़्यादा चेंज नहीं हुआ है। हम यहाँ पे अब गुणनखंड कर लेंगे, पहले नहीं किया तो अब करेंगे। तो यहाँ पे इसका गुणनखंड करते हैं हम, यहाँ पे आर की power two plus R minus two, इसका गुणनखंड करेंगे। तो गुणनखंड करने के बाद हमें ये इक्वेशन मिलेगी यहाँ पे। अब ये जो इक्वेशन मिली है यहाँ पे देखो आर प्लस टू से आर प्लस टू को मैं कैंसिल कर सकता हूँ, तो अब हमें ए ए आर प्लस टू का मान इस तरह से मिल चुका है। अब यहाँ पर देखो अब हम यहाँ पे कांस्टेंट प्राप्त करना शुरू करेंगे। आर का मान हम क्या करेंगे, जीरो से रखना शुरू करेंगे, तो जीरो से हम आगे आर का मान रख सकते हैं। तो हम यहाँ पे आर का मान इस तरह से पुट करेंगे, आर का मान वन थ्री फाइव इस तरह से पुट करेंगे। अब मैंने तो बोला था कि जीरो से पुट करना है, लेकिन मैं यहाँ पे पहले वन थ्री और फाइव इस तरह से मान पुट कर रहा हूँ। इसका रीजन मैं बता देता हूँ, क्योंकि मुझे पता है यहाँ पे जैसे मैं वन पुट करूँगा तो ये जीरो मिलेगा, इसलिए सबसे पहले मैंने वन को चूज किया है यहाँ पे। तो यहाँ पे वन पुट करूँगा तो यहाँ पे देखो ए थ्री का मान मुझे मिलेगा जीरो। क्यों? क्योंकि यहाँ पे वन पुट किया तो ये तो जाएगा ए थ्री और इस साइड में जाएगा जीरो। अब मैंने आपको पिछले जो एग्जाम्पल सॉल्व किए थे उसके अंदर भी मैंने एक बात बताई थी आपको कि अब यहाँ पे बहुत सारे गुणांक ऐसे आएंगे जिनका मान जीरो मिलने वाला है। वो कैसे पता चलेगा? यहाँ पे देखो टू का अंतर आ रहा है, यहाँ पे आर है और यहाँ पे आर प्लस टू है, दोनों में चेंज कितना आ रहा है टू का। तो यहाँ पे जैसे मैं टू ऐड करूंगा प्लस टू किया तो क्या होगा ए फाइव, ए फाइव भी हमें क्या मिलेगा जीरो। फिर से यहाँ पे फिर आप टू ऐड करोगे इसके अंदर तो ए सेवन आएगा, ये भी मिलेगा आपको जीरो। इस तरह से ये जीरो मिलता जाता है आगे। ये क्यों मिल रहा है तो आपको मैं ए थ्री को जीरो कर, ए थ्री तो हमारे पास जीरो आ गया है, ए फाइव को जीरो करके बताता हूँ मैं आपको किस तरह से आता है। तो ए फाइव को जीरो करने के लिए ए थ्री मिल, यहाँ पे देखो ए फाइव कब बनेगा जब यहाँ पे थ्री रखेंगे, तो मैं यहाँ पे थ्री रखता हूँ, आर का मान मैंने थ्री रख दिया तो थ्री प्लस टू और इधर क्या हो जाएगा थ्री माइनस के टू अपॉन थ्री प्लस वन, लेकिन यहाँ पे क्या आ जाएगा ए थ्री, और ए थ्री तो हमारे पास जीरो आ चुका था पहले से, तो इसको तो सोल्व करने की जरूरत नहीं है, ये तो डायरेक्टली हमारे पास क्या आ रहा है जीरो आ रहा है। तो ए फाइव हो गया इस तरह से, ए फाइव का मान भी हमारे पास क्या आ गया जीरो आ गया। इसी तरह से ए सेवन का मान भी जीरो आएगा, ए नाइन का मान भी जीरो आएगा और आगे तक जीरो आता जाएगा। और यहाँ पे भी जब हम वैल्यू पुट करते हैं तो इस तरह से पुट करते हैं, वन कर दिया तो वन के बाद में टू ऐड करो, थ्री पुट करने पर जीरो आएगा, थ्री के अंदर फिर से टू ऐड करो, फाइव के पुट करने पर जीरो आएगा, फाइव के अंदर फिर से टू ऐड करेंगे तो सेवन के अंदर हमें जीरो मिलने वाला है। यानी कि सेवन का मतलब क्या है, जब आर का मान सेवन पुट करेंगे तो हमें मिलेगा ए नाइन, ए नाइन भी हमें क्या मिलेगा जीरो मिलेगा। इस तरह से हमारे पास यहाँ पे देखो इतने वैल्यू में मिल चुकी है डायरेक्ट। केवल इतना सा कंसेप्ट हमने ध्यान में रखा तो हमारे पास देखो A three, A five, A seven इस तरह से इतने मान हमें जीरो मिल चुके हैं। अब यहाँ पे देखो विषम को तो हमने चेक कर लिया, अब सम वाले को भी हम चेक करते हैं। तो यहाँ पे अब हम चेक करेंगे तो देखो नेक्स्ट जो लास्ट पेज था हमारा, लास्ट पेज में हमें ये फॉर्मूला मिला था और यहाँ से हमने ए के कई मान प्राप्त किए थे, ए के मान प्राप्त कर लिए थे हमने A three, A five, A seven, इस तरह से हमने मान प्राप्त किए थे। अब हम दूसरे मान प्राप्त करेंगे जो बच गए थे। तो यहाँ पे हमारे पास देखो यहाँ पे आर का मान, वहाँ पे हमने आर बराबर वन थ्री फाइव सेवन इस तरह से रखा था और उसके लिए मान प्राप्त किया था, यहाँ पे थ्री है। अब हम आर का मान रखेंगे सम, यानी कि zero two zero two four six, क्योंकि ये तो हमारे पास आ चुके हैं और इनके मान हमारे पास जीरो मिला था, इनके लिए जो भी मिला था, तो इनके लिए भी सोल्व करते हैं हम। तो आर का मान जीरो पुट करेंगे तो आर का मान जैसे हम इसमें जीरो पुट करेंगे, यहाँ पे यहाँ पे जीरो पुट करेंगे तो ए टू आएगा और इस तरफ भी आर का मान जीरो पुट करेंगे तो माइनस का ए जीरो आएगा। तो यहाँ पे देखो माइनस का ए जीरो, ये हमारे पास ये एक वैल्यू आ चुकी है। अब यहाँ पे आर का मान हम टू पुट करेंगे, जैसे आर का मान टू पुट करेंगे यहाँ पे तो ए फोर प्राप्त होगा।
तो इस तरह से हमारे पास ए फोर प्राप्त हो गया है। तो ए फोर के अंदर देखो यहाँ पे ए टू आया है, ए टू आया क्योंकि यहाँ पे देखो आर का मान टू पुट करेंगे तो यहाँ पे तो ए टू आएगा ही आएगा, तो ए टू आएगा तो ए टू का मान हम यहाँ पे रखेंगे और ए टू का मान तो हमने यहाँ पे प्राप्त कर लिया है, क्या है माइनस का ए जीरो, तो यहाँ पे माइनस का ए जीरो रखेंगे तो ये आएगा फिर इस तरह से। फिर यहाँ पे ए टू ए फोर प्राप्त कर लिया हमने। अब यहाँ पे आर का मान हम फोर रखेंगे तो ए सिक्स मिलेगा हमें। तो इस तरह से हमारे पास ए सिक्स मिल चुका और इसी तरह से हम बहुत सारे मान प्राप्त कर सकते हैं, लेकिन हम तीन चार मान से ज़्यादा ज्ञात नहीं करते क्योंकि ये तो इनफाइनाइट है, बहुत सारे हैं, कहाँ तक ज्ञात करेंगे। तो हम कम से कम तीन या चार वैल्यू यहाँ पे प्राप्त कर लेते हैं। तो हमने इस तरह से इसका मान प्राप्त कर लिया। अब हमारे पास देखो हमने माना था जो हमारा क्वेश्चन था वो इस तरह से माना था हमने, यहाँ तक हमारा जो क्वेश्चन था वो हमने माना था। अब क्वेश्चन के अंदर हम क्या करेंगे, इसके मान पुट करेंगे क्योंकि ये मान हमने प्राप्त कर लिए, A two, A four, A five सबके मान हमने प्राप्त कर लिए, तो वो मान हम यहाँ पे पुट करेंगे अब। और दूसरी बात यह है कि ये जो इक्वेशन है इसमें डायरेक्ट यहाँ पे तो मान पुट कर नहीं सकते, तो हम क्या करेंगे यहाँ पे इसको प्रसारित करेंगे, इसको ओपन करके पुट, यानी कि सिग्मा है तो सिग्मा को ओपन करेंगे और फिर पुट करेंगे यहाँ पे। तो आर का मान हम यहाँ पे जीरो पुट करेंगे तो हमें ये मिला, वन पुट करने के बाद ये मिला, टू पुट करने के बाद ये पद मिला, और इस तरह से इनफाइनाइट हम पद प्राप्त कर सकते हैं। तो वहाँ पे हम पुट करेंगे यहाँ पे ए जीरो, ए जीरो का मान तो है ही नहीं क्योंकि ए जीरो तो कांस्टेंट है, ये द्वितीय कोटि की इक्वेशन है तो इसके अंदर दो कांस्टेंट होंगे, दो कांस्टेंट होंगे तो ए जीरो और ए वन ये दोनों तो कांस्टेंट हो जाएंगे, तो हम ए टू ए थ्री इनका मान पुट करेंगे। तो इसका वैल्यू पुट करते हैं हम यहाँ पे। तो यहाँ पे देखो ये जो वैल्यू आ रही है ये तो हमारे पास आ चुकी है और इसके अलावा जो थी वो जीरो थी यहाँ पे। तो यहाँ पे देखो ए जीरो का तो कुछ पुट करना ही नहीं है क्योंकि ये तो कांस्टेंट आएगा, ए वन भी नहीं पुट करेंगे क्योंकि ये भी कांस्टेंट आएगा, क्योंकि दो कांस्टेंट होना जरूरी है। अब यहाँ पे था ए टू, ए टू का मान हमने यहाँ से पुट कर दिया, ए थ्री तो जीरो आएगा, ए फोर का मान फिर से यहाँ पे पुट कर दिया, ए फाइव का मान जीरो था, ए सिक्स का मान हमने यहाँ से पुट कर दिया ये। तो इस तरह से हमने मान पुट कर दिया और इस तरह से इनफाइनाइट मान हमारे पास है। अब इसको आगे सोल्व करेंगे तो जो जीरो हो रहा था उसको तो हम हटा देंगे और जहाँ पे ए जीरो आ रहा है उसको हम कॉमन कर लेंगे। यहाँ से देखो ए जीरो आ रहा है तो हम इसको कॉमन करके लिखेंगे, तो ए जीरो को कॉमन करके लिखेंगे तो हमें ये इक्वेशन मिलेगी और इस तरफ केवल ए वन के साथ तो केवल यही पद मिला है। तो ये हो चुका हमारा आंसर। ये जो आया है ये लास्ट आंसर आ चुका है, इससे और ज़्यादा इसको हल नहीं कर सकते। तो इस तरह से जो ये सीरीज आई है इसीलिए इसको बोलते हैं श्रेणी हल। तो ये हमारा आंसर हो चुका है।
अगर आपको हमारे वीडियो से हेल्प हो रही है तो हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और आपको फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ, बायो या किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम के पीडीएफ नोट्स चाहिए तो आप हमारा ऐप डाउनलोड कर सकते हो। ऐप हमारा Curiosity Foundation नाम से प्ले स्टोर पे मिल जाएगा या हमारे चैनल पे कितने जो भी वीडियो है उसकी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइए, वहाँ पे आपको हमारे ऐप का लिंक मिल जाएगा, वहाँ से भी आप डाउनलोड कर सकते हो। तो आप हमारे ऐप को डाउनलोड कीजिए, हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को शेयर कीजिए अपने फ्रेंड्स के साथ।